Welcome to the studio traders. आज का ये जो हमारा टॉपिक है एक बहुत ह्यूज टॉपिक है। इसको इस तरह से समझिए कि आपने मार्केट में सुना होगा D I Is, F I Is, banks, या फिर यूँ कहें कि बड़े-बड़े ब्रोकरेज हाउस जो होते हैं, ये किस जगह पर अपने ऑर्डर्स लगा करके छोड़ते हैं, किस जगह पर ये वेट करते हैं कि प्राइस आए तो हम मोमेंटम्स इसका कैच कर सकते हैं। ये भी चीज़ आपने देखी होगी मार्केट में कि जब प्राइस हमारा बाई साइड में जाता है तो मूवमेंट थोड़ी सी, अ, छोटी होती है, बट जब प्राइस हमारा गिरता है तो बड़ी मूव देता है, एक अच्छी और एक सफिशिएंट मूवमेंट वो Sell-Side में हमें दिखा देता है। पर्सनली जब हम ट्रेड करते हैं, हालांकि ट्रेड बाई और Sell-Side में दोनों ही तरफ होते हैं, लेकिन पर्सनली हमें एग्जीक्यूशन करने में मज़ा तब आता है जब हम किसी भी ट्रेड को Sell-Side में एग्जीक्यूट करते हैं, क्योंकि मूवमेंट बड़ा मिलता है अगर हम कंपेयर करेंगे बाई साइड की मूवमेंट से। ट्रेड विद बैंक से हमारा मतलब है कि वो पार्टिसिपेंट्स जो कि रिटेलर की कैटेगरी से ऊपर के होते हैं, एक बड़े अमाउंट के साथ में ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। जैसा भी हमने बताया D I Is, F I Is, brokerage house हो गए, फंड हाउस हो गए, बैंक्स हो गए, ये सभी एक बड़े अमाउंट के साथ ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग इसी एक टॉपिक को एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे, बहुत इत्मीनान और फोकस के साथ समझने की कोशिश कीजिएगा। अगर आप भीड़ भाड़ वाली जगह पर बैठे हो तो इस वीडियो को Playlist में ऐड करके छोड़ दो, बाद में जब ऐसी जगह पर आप पहुंच जाए जहां पर आप पूरी तरह से कंसंट्रेट होकर के देख सको, वहीं पर इस चैप्टर को आप ओपन करना और समझने की कोशिश करना पूरी तरह से, क्योंकि ये बहुत हेल्प करेगा आपको intraday ट्रेड एग्जीक्यूशन में जब बड़े मूव हम लोग कैच करेंगे। क्योंकि आज के इस टॉपिक के अकॉर्डिंग जब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे तो आपको सिर्फ और सिर्फ Sell-Side के ट्रेड ही एग्जीक्यूट करने हैं, बाई साइड के सारे के सारे ट्रेड आपको अवॉइड कर देने होंगे। हम लोग सिर्फ Sell-Side के ही ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे इस सिस्टम के अकॉर्डिंग। जब भी आप इस मेथड के थ्रू ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे तो सिर्फ और सिर्फ Sell-Side ही देखना है। तो काफ़ी मेहनत से हम आप लोगों के लिए ये वीडियो रेडी कर रहे हैं, सिर्फ इतनी सी एक्सपेक्टेशन के साथ कि आपको वीडियो अगर अच्छा लगेगा तो आप इसको लाइक करोगे, चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करने की कोशिश कीजिएगा। और अगर किसी तरह का कुछ क्वेश्चन है, कोई डाउट है या फिर कोई सजेशन है तो कॉमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। तो आगे आपके कॉमेंट्स बहुत हेल्प करते हैं हमारी। थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक पॉइंट हम आप लोगों को क्लियर कर दें। मार्केट में जो चीज़ आप सबसे ज़्यादा देखते हो, जो आपको सबसे ज़्यादा दिखाई पड़ती है, उसके सक्सेस होने के चांसेस उतने ही कम होते हैं। और मार्केट में वो चीज़ें जो कि कम यूज़ की जा रही हैं, कम दिखने को मिलती हैं, ऐसे सेटअप के अंदर आपको सक्सेस रेट ज़्यादा मिलेगी। तो ये जो सेटअप है ये आपको अगर फाइंड करोगे, अब ऐसा नहीं है कि ये वीडियो देख लेने के बाद में आप मॉर्निंग से या परसों से ही आप इस तरह के ट्रेड एग्जीक्यूट करने लगो, क्योंकि शुरुआत में आपको इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। हो सकता है ये सेटअप आपकी आंखों के सामने बिल्कुल चार्ट पर हो और आप उसको देख ना पाओ, यानी कि मार्क ना कर पाओ, क्योंकि आप उससे यूज टू नहीं हो। तो पहले खूब सारा अभ्यास प्रैक्टिस कर लेना, फिर आप इसकी तरफ बढ़ना ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए, और किसी भी सेगमेंट में किसी भी टाइम फ्रेम पर आप इसको लगा दो, यूज़ कर ले जाओगे।
आज के ट्रेडिंग सेटअप के अंदर हम लोग जो टाइम फ्रेम यूज़ करेंगे वो मेरा फाइव मिनट का टाइम फ्रेम रहेगा। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखना क्या है हमको, क्योंकि अभी जो हम मार्किंग्स करेंगे एक्चुअली ये प्राइस एक्शंस पहले हो चुके होंगे। अब हुआ क्या, प्राइस ने एक हाई लगाया, एक लो लगाया, फिर से एक हाई लगाया, फिर से एक लो लगाया, फिर एक हाई, एक लो और एक हाई, एक नया हाई लगा। अब यहाँ पर हुआ क्या कि प्राइस अपने एक हायर लेवल, एक रेजिस्टेंस पॉइंट या यूं कहें कि एक सप्लाई जोन तक पहुंचा और इस सप्लाई के पास से एक अचानक से स्पाइक नीचे की तरफ गिरती है और प्राइस आपका गिर जाता है नीचे की दिशा में। यहाँ पर गैप डाउन भी हो सकता है, अगर हम लोग नेक्स्ट डे के लिए देख रहे हैं तो यहाँ पर प्राइस आपको गैप डाउन होते हुए नजर आएगा, क्योंकि ये जो ड्राइंग्स हम कर रहे हैं या कहीं पर भी आप ड्राइंग्स देखते होगे, चार्ट्स देखते होगे तो बहुत एकदम कितने आसान दिखते हैं सब, वो आइडियल कंडीशन होती हैं। ये भी जो हम ड्राइंग ड्रॉ कर रहे हैं ये आइडियल कंडीशन है। जब रियल मार्केट के अंदर हम लोग जाएंगे तो यही चार्ट्स आपको कई तरह के नजर आएंगे। वहाँ पर इस तरह से बस आप priceaction को समझने की कोशिश करना और ये जो अपनी ऑब्जर्वेशन है वहाँ पर अप्लाई करना। ये कोशिश मत कर लेना कि यहाँ पर तीन हाई दो लो, तीन लो या तीन हाई लगे हैं तो वहाँ पर भी हम तीन हाई और तीन लो को ही डिफाइन करेंगे। नहीं, सिंपली आप यहाँ पर देखिए कि प्राइस ने एक हाई लगाया और एक सप्लाई जोन के पास जाने के बाद प्राइस हमारा नीचे की दिशा में गिर गया, यानी कि एक ये हाई और ये एक लो, इस लो को ब्रेक करके प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर गया। अब जब प्राइस हमारा नीचे की दिशा में गिरा है, देखिए मार्किंग अभी भी हम लोग नहीं करेंगे। अब हमें ये देखना है कि प्राइस जिस लेवल से गिर के जहां तक आया है, मतलब जिस लेवल से प्राइस मेरा गिरा है, अगेन हमें ये देखना होगा कि प्राइस हमारा वापस उसी जगह तक पहुंचे। अब इस जगह से जब प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जाएगा तो क्या होगा ना, थोड़ा सा कंसोलिडेट करता हुआ प्राइस जाता है। इस जगह से प्राइस जब वापस हमारे इस सप्लाई जोन तक पहुंचता है तो थोड़ा सा कंसोलिडेट करते हुए जाएगा। तो ऐसा नहीं होगा कि प्राइस में एक सीधी सी लाइन बन गई, नहीं। प्राइस के एक डाउन मूव के बाद में यहाँ से देखिए इसने क्या किया, एक हायर हाई और एक हायर लोज लगाने की कोशिश की, मतलब प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है। अब यहाँ पर रिटेल ट्रेडर क्या सोचता है कि प्राइस ने हमारे इस वाले लेवल को ब्रेकआउट किया है। अब जैसे ही प्राइस यहाँ पर रीटेस्ट करने के लिए आता है, जैसे रीटेस्ट करने के लिए आएगा, आपको ढेर सारी लिक्विडिटी यहाँ पर दिखाई पड़ेगी। वॉल्यूम्स भी इस जगह पर आपको इंक्रीज होती हुई नजर आएंगे, वॉल्यूम्स बढ़ेंगे, एक दूसरे की जो कैंडल होती है प्रीवियस कैंडल, उसका हाई ब्रेक होगा। प्राइस एक रेंज के बाहर नहीं निकलेगा बट वॉल्यूम्स इंक्रीज होंगे, जिससे कि ये पता चलता है कि प्राइस ने अभी जो अपना स्विंग लो ब्रेक किया है यहाँ पर ढेर सारी लिक्विडिटी है और जो रिटेल ट्रेडर्स है यहाँ से कहीं ना कहीं कोशिश करते हैं, जो ओपन इंटरेस्ट है यहाँ पर आपको बढ़ता हुआ नजर आएगा, जो ओआई डाटा है वो बढ़ता हुआ नजर आएगा, क्योंकि यहाँ से बार-बार आपको लगेगा कि प्राइस एक रेजिस्टेंस लेवल तक जा रहा है और यहाँ से शॉर्ट सेलिंग आ सकती है। तो बहुत सारे ऑर्डर्स यहाँ पर आपको तैयार दिखेंगे। जैसा भी हमने बताया कि ओआई लेवल आपका इंक्रीज हो जाएगा, ओआई डाटा बढ़ेगा, यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज होंगे, बट प्राइस कुछ तरह से यहाँ पर ट्रैप करने के बाद में अचानक से अप साइड का मोमेंटम दिखाएगा। अचानक से प्राइस अप साइड का मोमेंटम दिखाता है इस तरह के priceaction में, ये हमें समझना होगा। और ये जो भी priceaction हम बता रहे हैं ना, ये आपके ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले बन चुके हैं, हम हो चुके priceaction को रीड करके ये सारी चीज़ें कंपेयर कर रहे हैं। आने वाले ट्रेड के जब हम एग्जीक्यूट करेंगे तो इस तरह के priceaction के थ्रू हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। यहाँ पर चूंकि लिक्विडिटी को फिलअप किया गया, प्राइस मेरा अप साइड की तरफ जा रहा है और यहाँ पर मेरा एक बहुत बड़ा सप्लाई जोन है। अब इसकी इंपॉर्टेंस को समझते हैं।
बहुत सिंप्लीफाई करके ये सारी चीज़ें हम आपको बता रहे हैं। प्राइस ने एक हाई लगाया और हाई लगाते ही इसके अंदर एक बहुत बड़ा मोमेंटम डाउन साइड की तरफ आया, मतलब प्राइस एक रेजिस्टेंस लेवल पर जाकर के सीधे गिर गया। अब अगर इसको नीचे की तरफ जाना है तो वो ऐसे ही सीधे थोड़ी ना गिर जाएगा। अब ये यहाँ से फिर से अपसाइड की तरफ जाता है, यहाँ से फिर से अपसाइड की तरफ जाएगा और बहुत सारे priceaction आपको देखेंगे कि प्राइस मेरा अपसाइड की तरफ तो गया है बट यहाँ तक नहीं पहुँचा। लेकिन हम तो वेट करेंगे कि प्राइस हमारा इस वाले लेवल तक पहुँचे, और अगर यहाँ तक नहीं पहुँचेगा तो इस सिस्टम के अकॉर्डिंग फिर हमारा ट्रेड एग्जीक्यूट होता नहीं है, फिर हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। कंपलसरी है कि प्राइस हमारा हमारे इस वाले सप्लाई जोन तक पहुँचे, जिससे कि हम आगे का अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकें। अब जैसे ही प्राइस यहाँ से नीचे की तरफ गिरा, एक बड़ा मोमेंटम आया था Sell-Side का, प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर गया। यहाँ से फिर देखिए क्या किया इसने, रिटेल ट्रेडर्स को ट्रैप किया और फिर से इनका Stop-Loss लेकर के अगेन उसी जगह पर पहुंच गए जहां से प्राइस लास्ट टाइम मेरा नीचे की दिशा तक गिरा था। ये चीज़ समझ पा रहे हैं? हमें बस ऐसी जगह फाइंड करनी है इस स्ट्रक्चर के थ्रू कि प्राइस किसी एक लेवल पर जाने के बाद में डायरेक्ट नीचे की दिशा में एक शार्प मूव आया हो। ये मान करके चलते हैं कि दोबारा जब प्राइस हमारा उसी लेवल पर पहुंचेगा तो भी यहीं से एक बड़ा मूव आपको देखने को मिलेगा। जितनी भी बार प्राइस यहाँ से अपसाइड से गिरेगा उतनी बार आपको एक बड़ा मूव देखने को मिलेगा। इसको एक बार फिर से समझते हैं। आई होप कि क्लियर हो गया होगा, ये सब कुछ क्लियर हो गया होगा। जैसे प्राइस ने अप साइड का मोमेंटम दिखाया हायर हाइज और हायर लोज के थ्रू। प्राइस यहाँ पर पहुंचा, एक सप्लाई जोन मिला इसको, प्राइस हमारा नीचे की दिशा में गिर गया। क्यों नीचे की दिशा में गिरा? क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे ऑर्डर्स होंगे ना, एक अच्छा लेवल होगा उस स्टॉक का। अब प्राइस अगर नीचे की तरफ गिरा, दोबारा अगर यहाँ पर प्राइस जाता है तो हम इसी एक्सपेक्टेशन के साथ अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं कि दोबारा प्राइस हमारा गिर जाएगा। बट ये इतना ईजी नहीं है। अब अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो कुछ एक चीज़ें हमें फाइंड आउट करनी होंगी कि जैसे यहाँ से प्राइस मेरा अप साइड की तरफ गया था तो कुछ लिक्विडिटी को फिलअप करते हुए ये गया, जबकि प्राइस ने यहाँ पर बहुत सारे रिटेल ट्रेडर्स को ट्रैप किया, उनका Stop-Loss लिया एंड Stop-Loss लेने के बाद में प्राइस अप साइड का मोमेंटम दिखा देता है और सीधे ऊपर की दिशा तक चला जाता है। और जैसे ही प्राइस मेरा ऊपर की दिशा में गया और जैसे ही प्राइस ने मेरे इस सप्लाई जोन को टच किया, अगेन यहाँ से मैं अपने कंफर्मेशन लेने शॉर्ट सेलिंग के, अभी हमने जैसा बताया ना कि शॉर्ट सेल करना है, ये बहुत सिंपल सा प्राइस स्ट्रक्चर है, कुछ इसमें अलग या कुछ नया नहीं बताया हमने, समझ पा रहे हैं ना। जस्ट क्या है, हो सकता है कि अभी तक आप ये स्ट्रक्चर प्राइस के अंदर देखते ही ना हो, चार्ट्स के अंदर देखते ही ना हो। हमें सेलिंग करनी में बाइंग करनी, फलानी कैंडल देख ली शॉर्ट कर दिया, कोई एक कैंडल देख ली बाई कर लिया। हम पर्सनली भी जिन मेथड से ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, अब ऐसा भी है कि काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो कि पब्लिक प्लेटफॉर्म पर क्लियर नहीं कर सकते, बता ही नहीं सकते, कुछ अपनी लिमिटेशंस होती हैं। तो जब class में डिस्कस होता है तो बड़ा डिस्कशन होता है, पूरे पूरे वीक, टू वीक्स, थ्री थ्री वीक्स की एक्सरसाइजेस चलती हैं, वहाँ पर और सारी चीज़ें क्लियर होती हैं। कोशिश हमेशा ये करनी कि कोई भी एक सिस्टम पकड़ कर जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके समय उस एक सिस्टम पर लगा दो, एक अच्छी टेक्निक के साथ में, क्योंकि टेक्निक्स बहुत काम करते हैं। उस, उस टेक्निक के साथ आप काम करो, आप सक्सेस हो जाओगे। जैसे कि ये स्ट्रक्चर हम बता रहे हैं ना, higher high higher low, higher high higher low, higher high higher low, higher high higher low, यहाँ तक प्राइस पहुंचा। ये एक सप्लाई जोन है। प्राइस लो तक आ जाने के बाद में जैसे यहाँ पर लिक्विडिटी फिलअप करने के बाद प्राइस हमारा अगेन इस लेवल पर पहुंचा, कहाँ पर, जहाँ से लास्ट टाइम प्राइस हमारा नीचे की दिशा तक गिरा था, फिर से प्राइस हमारा नीचे की दिशा तक गिरता है।
यहाँ पर प्राइस जैसे ही आएगा आपको डाउन साइड के मोमेंटम दिखेंगे। इस जगह पर आप अपनी शॉर्ट सेलिंग के, अगर आपको सेलिंग करनी, क्योंकि हम लोग सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करेंगे, इसलिए यहाँ पर बेयरिश फॉर्मेशंस फाइंड आउट करो। जैसे ही प्राइस का ब्रेकआउट होता है ना, थोड़ी सी अपनी कंफर्मेशंस लेने के बाद में यहाँ से आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो। ट्रेड फेल होने के चांसेस ना के बराबर होते हैं। बहुत अच्छी तरह से सिस्टम काम करता है। अभी चलिए सीधे चार्ट्स के ऊपर चलते हैं और कुछ एग्जाम्पल देने की कोशिश करेंगे। जब जब प्राइस आएगा ना, इस वाले लेवल से आपको शॉर्ट कर देना है बस। अब देखिए जैसे अडानी का चार्ट है, अडानी के चार्ट को थोड़ा सा और आप जूम आउट कर लो, पूरी तरह से इसको जूम आउट कर लीजिए। एक बेसिक स्ट्रक्चर अगर हम इसका ड्रॉ करते हैं तो किस तरह का बनेगा, high low high low high low high. यहाँ से देखिए प्राइस सीधे मेरा नीचे की तरफ गिर गया, मतलब जितनी भी ये लाइंस थी सबको ब्रेक करके नीचे की दिशा में गिर गया। इस वाले लेवल से गिरा, मतलब कि ये वाला मेरा एक स्विंग, ये वाला पॉइंट, और दूसरा ये वाला हमारा स्विंग, ये वाला एरिया, ये दोनों स्विंग इंपॉर्टेंट होते हैं। एक तो ये हो सकता है, दूसरा ये तो थोड़े से टेक्निकल टर्म्स हैं, या एक काम करते हैं ना इसको और अच्छी तरह से समझते हैं। फोर्टीन, थर्टीन या फिफ्टीन, फोर्टीन से लेते हैं, चलिए यहाँ तक हुआ था ना ये वाला, इसको करते हैं मार्क, एक लो हाई, अगेन एक लो लगा, फिर से देखिए हाई, फिर से लो, फिर एक लो, अगेन एक हाई, और प्राइस यहाँ से देखिए क्या हुआ, मेरा सीधे नीचे की तरफ गिर गया है ना, यहाँ से डायरेक्ट मेरा प्राइस नीचे की दिशा तक गिर गया। ये पूरा एक चार्ट के अंदर इतनी मार्किंग हमने कर ली। अब जब हमें इसके अंदर जोन मार्क करना, तो जोन मार्क करने के लिए स्विंग सबसे बेहतर साधन होते हैं। एक हाई और एक लो, कोई इसके अंदर हड़बड़ी नहीं करनी है, कोई हड़बड़ी नहीं करेंगे हम लोग। एक हाई और एक ये लो, ये पूरी तरह से हमारा एक स्विंग मार्क हो गया। आप इसको भी मार्क कर सकते हो, इसको देखिए ड्राइंग में समझिए सबसे, इसलिए ड्राइंग में हम सबसे पहले सारी चीज़ें क्लियर कर देते हैं क्योंकि समझना आसान हो जाता है। एक हाई एक लो, हाई एक लो, हाई और एक ये लो, और फिर से तो यहाँ पर अगर ये वाला मेरा एक स्विंग इंपॉर्टेंट है तो यहाँ पर दो पॉइंट और बचते हैं, एक तो ये और ये, वन टू और थ्री। ये चीज़ हम बोले थे, ये थोड़े से टेक्निकल एस्पेक्ट्स हैं, टेक्निक्स हैं, छोटी छोटी टेक्निक्स। जब हम मार्क करेंगे एक रेंज को तो लेटेस्ट हाई और उसके बाद का जो, अ, सेकेंड लास्ट हमारा स्विंग होता है उसको मार्क कर सकते हैं, या फिर उसके पहले का स्विंग। तो ये दो लाइंस में आप या तो एक जोन मान लो या फिर इन वाली दो लाइंस के अंदर अपना एक जोन मान लो, तो पूरी तरह से आपको एक जोन बन जाएगा। सेम चीज़ को जब अडानी पोर्ट में आप देखोगे तो यहाँ पर देखिए एक ये हाई लगा और इसके पहले का एक लो ये है और एक ये वाला है। आप ले सकते हो, आप अगर इसको लेना चाहते हो इसको ले लो, क्योंकि बड़े हो जाएंगे जो जोन है ये बड़े हो जाएंगे, तो इसको हम कर देते हैं डिलीट। यहाँ पर देखिए क्या होगा, अभी तक हमने क्या देखा कि प्राइस यहाँ से मेरा सीधे अप साइड की तरफ गया, एक हाई लगाया और यहाँ से सीधे नीचे की दिशा में गिर गया। मतलब ऊपर देखिए कितने आराम आराम से गया था और जब गिरने की बारी आई तो डायरेक्ट ये गिर गया। यही होता है कि बड़े ऑर्डर्स जो लगते हैं वो इस वाली जगह पर लगते हैं। अब इससे हमने एनालिसिस से क्या पता लगाया कि एक बड़ा मूव अगर इस वाली जगह से आया तो यही तो हो सकता है ना कि बड़े ऑर्डर हमारे यहाँ पर कहीं लगे हैं, या जो बिग प्लेयर्स हैं वो कहीं ना कहीं इस वाली जगह पर बैठे हुए हैं। सब कुछ हमारी आंखों के सामने हो रहा है, जस्ट क्या होता है ना, पॉइंट ऑफ व्यू का फर्क होता है।
हम लोग जो चीज़ें फाइंड करना चाहते हैं हम मार्केट में वो फाइंड कर रहे हैं। मार्केट में चलती क्या चीज़ है इसके ऊपर भी थोड़ा सा नज़र घुमाने की ज़रूरत पड़ती है ना। Stop-Loss क्या होंगे, टारगेट क्या होंगे, तो सारी चीज़ें बात की आती हैं। पहले एक सही डायरेक्शन या ट्रेड करने के सही तरीके अगर हमें पता चल जाए तो ट्रेड करना बहुत आसान हो जाए। अब जैसे ही प्राइस हमारा इस वाले लेवल पर पहुंचा, यहाँ से सीधे नीचे की दिशा तक गिर गया। अब हम देख रहे हैं फ्यूचर में जब प्राइस हमारा हमारे इस वाले लेवल पर आएगा ना, आप रेडी रहोगे शॉर्ट करने के लिए। पूरे जोन के अंदर जब जब प्राइस आएगा ना, आप तब तब यहाँ से ट्रेड अपना एग्जीक्यूट करोगे। जब जब प्राइस जब भी इस वाली जगह पर आएगा, देखिए कितने अच्छे मौके दिए यहाँ से आपको ट्रेड करने के। एक, दूसरा यहाँ पर देखिए कितना बढ़िया यहाँ पर सेटअप इसने बनाया है शॉर्ट करने का। क्या बताया था हमने, सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करनी, प्राइस बाई हो रहा होने तो मतलब ही नहीं हमको उससे। ये इतना सिंपल तरीका है ट्रेड एग्जीक्यूट करने का। अगर आप इसको ट्रेड एग्जीक्यूट करने बैठ गए इस सिस्टम, हो सकता है शुरुआत में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो, बट कंसिस्टेंसी के साथ अगर आप प्रैक्टिस कर लेगा ना तो बहुत हद तक आपकी समस्याएं खत्म हो जाएंगी। तो बहुत हद तक आपकी समस्याएं खत्म हो जाएंगी इसको लेकर। इस तरह से आपको मार्किंग करनी है। यहाँ पर एक प्रॉब्लम जो आप फेस कर सकते हो जोन को मार्क करके, तो अभी हमने जिस तरह से ड्राइंग में बताया, या तो एक ये वाला एरिया हो सकता है या फिर एक ये वाला एरिया हो सकता है। ये आपका पूरा एक जोन बन जाएगा। जब भी ट्रेड एग्जीक्यूट करना है इस पूरे जोन के अंदर आप अपने प्राइस को आने दो। जैसे ही प्राइस आता है ना, शॉर्ट सेलिंग के मौके दे रहा है, आप यहाँ से शॉर्ट मारो। देखिए यहाँ से भी कितना अच्छा सेटअप मिला हमें शॉर्ट करने का, है ना, यहाँ से इस वाली जगह से। अब जैसे ही हमने बताया था कि प्राइस हमारा इस वाली एक जगह तक पहुंचा, यहाँ से सीधे नीचे की तरफ गिर गया। अब प्राइस जब वापस ऊपर की तरफ जाता है ना, तो इस तरह से ये एक लिक्विडिटी के अपने कुछ जोन बनाते हुए जाता है, है ना। जैसे कि यहाँ पर देखिए, ये आपके टू लेग्स भी हो सकते हैं, थ्री लेग्स भी हो सकते हैं, वन लेग भी हो सकता है। तो अपने लेग्स क्रिएट करते हुए अपसाइड की तरफ जाएगा। जैसे यहाँ पर क्या है, हमें साफ साफ दिख रहा है कि दो लेग यहाँ पर बने हुए हैं, टू लेग, है ना। इसको ब्रेकआउट किया है और प्राइस सीधे मेरा अपसाइड की, और जैसे ही रेजिस्टेंस एरिया तक पहुंचा, यहाँ से इसके अंदर मोमेंटम आप देख सकते हो डाउन। तो मन में एक पिक्चर बस एक क्लिक करके रख लेना कि जिस एरिया से प्राइस डाउन साइड की तरफ गिरा है, अगेन प्राइस का हम उसी लेवल तक जाने का वेट करते हैं, शॉर्ट मार देते हैं, कंफर्मेशन लेते हैं, शॉर्ट मार देते हैं। एक दूसरा एग्जाम्पल लेंगे। अब इसको देखिए, ये देख पा रहे हैं, अभी हमने बताया था ना कि आपकी आंखों के सामने होगा और हो सकता है कि आपको दिखाई ना पड़े। जैसे प्राइस हमारा क्या किया है, कुछ हाइज के साथ में अप साइड की तरफ गया, यहाँ पर, यहाँ पर, और फिर से देखिए इसने एक हाई लगा दी और सीधे नीचे की तरफ गिरा। ये मूवमेंट देख रहे हैं, प्राइस हमारा इस वाले लेवल से नीचे की तरफ गिरा है, यानी कि ये एक जोन और दूसरा ये वाला एक जोन, ये इंपॉर्टेंट होता है। ये बहुत और अच्छी तरह से समझना है हमें। हम एक काम करते हैं, यहाँ से उठाते हैं, एक ये लो, लो से पकड़ा हमने, high, again low, again high, low, again high, और प्राइस सीधे मेरा नीचे की तरफ गिर गया। हाई पर जाते हुए देखिए प्राइस हाई पर गया कैसे है, बहुत छोटे छोटे रेजिस्टेंस इसने बनाए और रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट करने के साथ में प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला गया यहाँ। और जब गिरने की बारी आई तो प्राइस ने क्या किया, अपना स्विंग ब्रेक किया यहाँ से और सीधे नीचे की तरफ गिर गया। अब इसके बाद में होगा क्या कि ये जिस लेवल से नीचे की तरफ आया ना, हमने इसका हाई मार्क कर लिया और सबसे लेटेस्ट जो स्विंग बना हुआ था इस तरह से हमने क्या किया, पूरा जोन मार्क कर लिया। अगेन यहाँ से प्राइस के अंदर अगर कोई मोमेंटम आई है डाउन साइड की तरफ, हमने कहा था ना कि प्राइस का हो सकता है कि गैप डाउन हो जाए बड़ा सा, यहाँ पर क्या हुआ, गैप डाउन हो गया। फिर से हम वेट करेंगे कि प्राइस हमारा अगेन उसी लेवल, उसी जोन तक जाए।
इस जगह तक ये जाना चाहिए। लो यहाँ से फिर से जैसे प्राइसेस वाले लेवल तक आएगा, हम लोग सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट करने के लिए बैठे रहेंगे। देखिए बहुत सिंपल शब्दों में ये सारी चीज़ें हम आपको बता रहे हैं। हो सकता है आपको लगे कि अरे ये क्या है, high low high low mark करने के बाद मैं यहाँ गया यहाँ गया, यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो, ऐसा ऐसा होता है क्या? जी हाँ, ये इतना ही आसान है। जिस तरह से हम ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, हमारे लिए भी एम एन एम का चार्ट वही है जो आपके लिए है। फ़र्क क्या है? सिर्फ पॉइंट ऑफ व्यू का फ़र्क है। कोई डब्ल्यू डी गैन से ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहा है, कोई न्यूमेरिकल नंबर से ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहा है, कोई नेचुरल नंबर से ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहा है, कोई फिबोनाची लगा करके ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहा है, कोई कोई वीवेप लगा करके ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहा है। ट्रेड तो सभी लोग एग्जीक्यूट कर रहे हैं और सभी लोग कुछ ना कुछ प्रॉफिट करके जा रहे हैं, कुछ ना कुछ लोग लॉस करके जा रहे हैं। रीज़न क्या है जो लोग लॉस करके जा रहे हैं? हम लोग क्या चाहते हैं कि ऐसी जगह से हम ट्रेड एग्जीक्यूट करें जहाँ पर बल्क में डील हुई हो या बल्क में ऑर्डर लगे हुए हों। हम देख ही नहीं रहे हैं कि प्राइस के अंदर छोटे मूव कहाँ से आए। हमने ये नहीं आपसे कहा कि आप इस जगह से ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो या इस वाली जगह से आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो, नहीं, ऐसी जगह से ट्रेड एग्जीक्यूट करो जहाँ से प्राइस के अंदर एक डाउन मूव बड़ा सा देखने को मिला है, या डेढ़ या दो परसेंट से ज़्यादा, तीन परसेंट के आसपास अगर प्राइस हमारा गिरा है ना, उस जगह से आप उस जगह को मार्क जोन बना लो अपने पास। और जब प्राइस आपका आपके उस जोन पर आएगा, देखिए देख रहे हैं, जब जब प्राइस आपका आपके इस वाले जोन पर आएगा आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। बाई नहीं करना, हम फिर से आपसे बोल रहे हैं, इस सिस्टम के अंदर हम लोग बाई नहीं करते हैं। हाई पर प्राइस जाएगा हम लोग शॉर्ट मार देंगे, फिर से प्राइस अपने हाई पर जाएगा, फिर से शॉर्ट मार देंगे। यहाँ पर देखिए 950 के नीचे जैसे ही प्राइस निकला, एक बड़ा मूव आपको इसके अंदर दिखा। अब ये मूव तो हो गया, हो सकता है कि आपका Stop-Loss जाए और ऐसा भी हो सकता है कि आपको टारगेट में मिले, लेकिन इस तरह के मूव्स जब होते हैं ना तो आपको बहुत अच्छे अच्छे मोमेंटम देखने को मिलते हैं। और सिर्फ फाइव मिनट की एनालिसिस, हम इसके ऊपर अगर आप करना चाहो तो डे टाइम फ्रेम की अपनी एनालिसिस कर सकते हो कि डे टाइम फ्रेम का आपकी कोई रेंज निकल आई है, आपने अपना कोई लेवल निकाल लिया है और उस डे टाइम फ्रेम की रेंज के पास में आपकी अपनी एक्टिविटी देख रहे हो तो ये और भी ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा। बट हमें नहीं लगता कि डे टाइम फ्रेम के ऊपर जाना सही रहेगा इस मेथड। आप सिर्फ लोअर टाइम फ्रेम के अंदर आओ और लोअर टाइम फ्रेम पर देख लो कि प्राइस जब इस वाले जोन पर जाता है ना तो किस तरह की एक्टिविटी होती है। अब प्राइस भी हम लोग देख रहे हैं, एक बार तो ये इस वाले लेवल से गिर गया नीचे की तरफ, अगेन प्राइस यहाँ पर आया फिर से नीचे की तरफ गिर गया, फिर हमारा प्राइस यहाँ पर आया और फिर से देखिए कितना बड़ा मोमेंटम आ गया है ना। कितने ही सारे यहाँ पर ट्रेड करने के इसने मौके दिए। फिर से लौट करके एम एन एम जब वापस से तेरह सौ सोलह या तेरह सौ चौदह रुपये के लेवल पर आएगा, फिर से अगर आपको यहाँ पर शॉर्ट सेलिंग करने का मौका मिलता है आप शॉर्ट मार दो। बहुत ज़्यादा हद तक चांस होंगे शॉर्ट करने के बाद में कि आपका वो ट्रेड आपके फेवर में ही जाए। क्लियर है? अभी अगर हम एग्जाम्पल देने जाएंगे तो हर दूसरे तीसरे स्टॉक के अंदर आपको एग्जाम्पल मिल जाएंगे। या चलिए एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं। अब जैसे ब्रिटानिया का चार्ट है, सिर्फ सिंपल हम लोग इसके अंदर मार्किंग करेंगे। ये लास्ट एग्जाम्पल है अपना, एक लो लो लो, फिर से देखिए प्राइस ने क्या किया, एक हाई लगा दिया है ना, एक लो और फिर से ये हाई। अभी तक जब तक प्राइस ने लोज ब्रेक नहीं किए स्पीड से, तब तक हम हाई मार्क करते रहेंगे। अब यहाँ से हुआ क्या है कि प्राइस ने एक हाई लगा देने के बाद में एक लो यहाँ पर मार दिया, मतलब एक हाई लगा देने के बाद में प्राइस ने यहाँ पर एक बड़ा सा एक डाउन मूव दिखाया हमें, और जितने भी इसके स्विंग्स थे सारे स्विंग को इसने कर दिया ब्रेकआउट। हमारा काम होगा हम हाइस को मार्क कर लेंगे और फिर यहाँ से अगर मार्क करना है तो हम ये वाला अपना स्विंग मार्क कर लेंगे, क्योंकि अगर हम इस वाले सेकेंड लास्ट स्विंग के पास जाते हैं तो ये बहुत दूर हो जाएगा, या फिर यूँ कहें कि रेंज अगर हम बनाएंगे तो काफ़ी बड़ी रेंज बन जाएगी। इसलिए हमने क्या किया कि अपना स्विंग मार्क कर लिया, इसको छोड़ दिया, डिलीट मार दिया। ये प्राइस जैसे देखिए नीचे की तरफ आया, नीचे की दिशा में जैसे गिरा, फिर अप साइड की तरफ जाने के मूवमेंट्स देखिए इसके, हाई लो हाई लो, यहाँ से यहाँ, फिर देखिए यहाँ पर, मतलब कुल मिलाकर के क्या हम लोग ये मान सकते हैं कि प्राइस एक तरह से यहाँ पर रिटेलर्स को कहीं ना कहीं ट्रैप करने की कोशिश कर रहा है इस एक जोन से, जो लिक्विडिटी के जोन हमने आपको बताए थे। हमारा काम क्या है कि अभी जो ड्राइंग हमने की है उसके थ्रू हम अपने हाइज और लोज को मार्क कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए होगा क्या ना कि वॉल्यूम्स भी आपको यहाँ पर ड्राई होती हुई नजर आएंगे। प्राइस अगर एक बार हमारा नीचे की तरफ गिर रहा है, अगर एक बार प्राइस हमारा यहाँ से नीचे की तरफ गिर गया, दोबारा जब प्राइस हमारा उस वाले लेवल या उस वाले जोन पर पहुंचेगा, हम लोग यहाँ से सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करते हैं, सिर्फ और सिर्फ। अगर प्राइस यहाँ से मेरा अप साइड की तरफ जा रहा है, क्योंकि चांसेस आर वेरी हाई कि प्राइस ब्रेकआउट मार के मेरा ऊपर की तरफ भी चला जाए, लेकिन जब ये अप साइड का मोमेंटम दिखाएगा तो हम नहीं करेंगे ट्रेड, हमें ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करना, हम सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करना चाहते हैं। और जब जब प्राइस हमारा आपके इस वाले लेवल पर आएगा ना, तब तब हम शॉर्ट करेंगे। जैसे कि प्राइस देखिए कितनी बार यहाँ पर इसने मौका दिया और हमने क्या किया, सिर्फ लेवल निकालने के लिए इस वाले एक बड़े से डाउन मूव का यूज़ कर लिया। यहाँ से प्राइस हमारा सीधे नीचे की तरफ गिरा। क्योंकि यहाँ से प्राइस हमारा नीचे गिरा है तो कहीं ना कहीं हम ऐसा मान करके चलते हैं कि बड़ा सेलिंग का मोमेंटम तभी आता है जब ह्यूज क्वांटिटी लगी होती है, बड़ी क्वांटिटीज लगी होती हैं, ज़्यादा पैसा लगा होता है। ये मान के चलिए 100 करोड़, 200 करोड़, 300 करोड़, 400 करोड़, मतलब एक ह्यूज अमाउंट लगा होता है वहाँ पर, तब कोई बहुत बड़ा मोमेंटम आता है। वरना हमारी आपकी इतनी हैसियत नहीं है कि यहाँ पर आकर के हम लोग एक, एक कैंडल बना लें। हमारे पाँच पाँच दस क्वांटिटीज़ मार देने से या सौ, पाँच सौ, डेढ़ सौ, हज़ार क्वांटिटी मार देने से कुछ होने वाला नहीं यहाँ पर। जब देखेंगे ना यहाँ पर आप, तो आपको बहुत बड़े बड़े ऑर्डर्स दिखाई पड़ेंगे। वॉल्यूम्स देखेंगे, क्योंकि वॉल्यूम्स में कुछ छुप नहीं सकते, कुछ भी नहीं आप छुपा सकते वॉल्यूम से। वॉल्यूम शो क्यों नहीं हो रही है? ये देखिए दो हज़ार क्वांटिटीज़ पड़ी हुई है। अब दो हज़ार क्वांटिटीज़ को आप तीन हज़ार चार सौ सत्तर से मल्टीप्लाई कर दीजिए। यहाँ पर देखिए कितनी क्वांटिटीज़ हैं, अट्ठाईस हज़ार क्वांटिटीज़ लगी हुई हैं। आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना बड़ा अमाउंट निकल करके आएगा। और सिर्फ इसी को नहीं, यहाँ से लेकर के आप पूरे इसको मल्टीप्लाई कीजिए। 54 बार्स हैं, तीन लाख सोलह हजार की वॉल्यूम आई है, तीन लाख सोलह हजार चार सौ सतहत्तर, तीन लाख सोलह हजार को मल्टीप्लाई कर दीजिए थ्री सेवन वन नाइन से, आपको अमाउंट जो मिलेगा ना, करोड़ों का अमाउंट होता है वो। तो इतने सारे अमाउंट के साथ यहाँ पर एक साथ ट्रेड एग्जीक्यूट किया जाता है किसी ना किसी एक लेवल पर। तो ऐसे तो नहीं है कोई अगर इतना पैसा इसके अंदर लगा देगा तो कहीं से भी लगा देगा। हमें क्या करना होता है कि जहाँ पर बड़ा पैसा लगा होता है, बड़ा इन्वेस्टमेंट होती है ना, हम लोग उस जगह का वेट करते हैं। इसीलिए बोलते हैं ट्रेड विद बैंक्स। और क्या हो सकता है, जो बड़े प्लेयर्स होते हैं उनके साथ ट्रेड अगर एग्जीक्यूट करना है ना, तो अपने लेवल का वेट करना होगा। प्राइस जब आपका आपके लेवल पर आएगा तभी हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। बाकी यहाँ पर देखिए, अगर प्राइस हमारा ऊपर निकल रहा है, निकल जाने दो ना, हमें नहीं करना कुछ। फिर से प्राइस जब यहाँ से नीचे गिरेगा हम शॉर्ट मारेंगे, जब प्राइस इस वाली जगह से नीचे गिरेगा हम लोग शॉर्ट मारेंगे। Stop-Loss जाने के चांसेस कम रहेंगे, ट्रेड के सक्सेस होने के चांसेस ज्यादा रहेंगे। फिर से प्राइस अगर आपका यहाँ से ऊपर की तरफ निकल जाना तो बाई होने दो, हम करेंगे ही नहीं, हम नहीं करेंगे बाई। फिर से जब आप देखोगे कि प्राइस आपका इस वाले जोन में आकर के सेलिंग के मौके दे रहा है, आप लोग शॉर्ट मार दो। कोई भी डाउट होता है इसको लेकर के, कुछ क्वेश्चन होता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, क्लियर कर देंगे हम।
ओके, कोई भी अगर क्वेश्चन होता है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर देना हमको। थैंक्स एंड आई होप कि वीडियो ज़रूर से ज़रूर आपको अच्छा लगा होगा। कोई बहुत बड़ी फैंसी स्ट्रेटजी नहीं थी, बहुत सिंपल, बहुत स्मूथ सिस्टम है ये, बहुत स्मूथ स्ट्रेटजी है। जस्ट क्या है, बार बार हम ये चीज़ आपसे बोल रहे हैं कि ये बस फ़र्क पैदा कर देता है आपका पॉइंट ऑफ व्यू, आप प्राइस को देख रहे हो और कितने पेशेंस के साथ देख रहे हो। अब आपको मालूम है कि हमारा ट्रेड करने का ज़रिया या ट्रेड करने का जो लेवल है वो ये वाला है यहाँ पर, लेकिन आपके अंदर वो क्यूरियोसिटी है ना कि हमें ट्रेड मारना ही है, तो कोई भी लेवल आप बना लो कि देखो ये सपोर्ट है, यहाँ से प्राइस हमारा गिर रहा है, हम लोग शॉर्ट मार देंगे, ठीक है, चल गया वो स्टॉक। लेकिन हमें मालूम है कि ट्रेड एग्जीक्यूट करने की सही जगह है ये वाली, तो हम यहीं से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। कोशिश करिए जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा सीखने की। टेक्निक्स होती हैं, इसके बाद में आपकी अपनी ऑब्जर्वेशन होंगी, कुछ एक सही सिस्टम के साथ अगर आप आगे बढ़ोगे तो हो सकता है कम समय में ज़्यादा अचीव कर ले जाओ। समय तो देना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि शॉर्टकट हो जाएगा, लेकिन हो सकता है कम समय में आप ज़्यादा अचीव कर ले जाओ। या मेरी भी जो वीडियोज़ आप डेली की डेली देखते हो ना, उसमें भी कुछ ना कुछ एक्सपीरियंस होता है कि जो live मार्केट्स हमने लिया, हम कुछ बुक पढ़ रहे हैं या फिर हम किसी नए प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं, तो उसका जितना भी एक्सपीरियंस होता है सारा का सारा कोशिश करते हैं आपके साथ हम शेयर करें। ओके, वीडियो अगर अच्छा लगता है तो ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक्स। अब हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए good bye and we will meet again.